तो गाइस टेस्ला के सीईओ इलॉन मस्क पे एक लॉ सूट फाइल की गई है उनके कुछ ट्वीट्स को लेके, और ये लॉ सूट टेस्ला के ही एक इन्वेस्टर ने फाइल की है, जिनमें उन्होंने टेस्ला कंपनी के बोर्ड को और इलॉन मस्क को सू किया है। गाइज उन इन्वेस्टर का कहना यह है कि इलॉन मस्क के इरेटिक ट्वीट्स की वजह से, यानी गैर जिम्मेदाराना ट्वीट की वजह से कंपनी का पोटेंशियल डेटा लीक हो जाता है, जिससे कि कंपनी के ऊपर एक्स्ट्रा रिस्क आ जाता है और उसके शेयर प्राइसेस में भी गिरावट हो सकती है। और गाइज आपको तो पता ही है कि मस्क चीचा सच में ट्वीट करना बहुत पसंद करते हैं। अभी उदाहरण के तौर पे हाल ही का उनका एक ट्वीट ले लीजिए, जिनमें उन्होंने लिखा था around five lakh cars that year. तो इस ट्वीट से कंपनी के प्लान के बारे में पता चल जाता है कि कंपनी पाँच लाख कार्स बनाने को टारगेट कर रही है, जिसके चलते कंपनी पे कॉम्पिटिटर्स का एक्स्ट्रा बर्डन भी आ जाता है। और इलॉन मस्क के इसी बिहेवियर की वजह से इन्वेस्टर भाई साहब जो हैं वो परेशान चल रहे हैं कि देखो यार हम पैसा लगा के बैठे हैं और ये खटाखट बटन दबा के कंपनी का वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन लीक कर देता है। और इलॉन ने अभी फिर खटाखट एक ट्वीट कर दिया था, जिसमें उन्होंने लिखा था कि Tesla stock prices too high IMO. और उनके ट्वीट करने के आधे घंटे के अंदर टेस्ला के शेयर प्राइसेस 12% नीचे गिर गए थे। तो इन्वेस्टर साहब की चिंता तो जायज़ है भाई, और इसीलिए उन्होंने इस पे मुकदमा फाइल किया है, क्योंकि गाइज इसको लेके टेस्ला में बहुत पहले ही पॉलिसी बनाई जा चुकी थी कि जो भी सीईओ होगा वो ट्विटर का यूज़ तो करेगा, लेकिन एक लिमिटेशन में करेगा, जिसमें वो कुछ भी ऐसा ट्वीट नहीं कर सकता जिससे कि कंपनी को किसी भी तरह से कोई प्रॉब्लम हो। और इसी अग्रीमेंट के बेसिस पे इन इन्वेस्टर भाई साहब ने इलॉन मस्क पर लॉसूट फाइल किया है। और गाइज एक बहुत ही कमाल की रिसर्च सामने आई है, जिसमें रिसर्चर्स ने एक 12 सेंटीमीटर के ऑप्टिकल डिस्क में लगभग 700 टेराबाइट की स्टोरेज स्पेस क्रिएट कर दी है। जी हाँ गाइज, 700 टेराबाइट्स। एक्चुअली इस रिसर्च को यूएसएसटी, आरएमआईटी और नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो के साइंटिस्ट साथ में मिलकर कर रहे थे। और इस रिसर्च का मोटिव था डेटा स्टोरेज को काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट बनाना, क्योंकि हम देख रहे हैं कि डिजिटल टेक्नोलॉजी बहुत जल्दी बढ़ रही है और इसको आगे बढ़ाने में डेटा स्टोरेज बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो इसी रिसर्च में इन्होंने 12 सेंटीमीटर के ऑप्टिकल डिस्क में इतना स्टोरेज स्पेस क्रिएट कर दिया कि नेटफ्लिक्स का पूरा डेटा इस एक छोटे से डिस्क में स्टोर हो सकता है। और इस स्टोरेज टेक्नोलॉजी में कंटिन्यूअस वेव लेजर्स का यूज़ किया गया, जिसका ऑपरेटिंग कॉस्ट काफ़ी कम है। तो गाइज ये हमारे लिए बहुत अच्छी खबर है, क्योंकि अब आगे आने वाले टाइम में हमारे लिए डेटा स्टोर करना बहुत सस्ता हो जाएगा। और गाइज एक अपडेट वीवो की तरफ से भी है। वीवो ने अपनी x60 सीरीज़ की इंडिया में लॉन्च डेट ऑफिशियली अनाउंस कर दी है और ये 25 मार्च को होने वाली है। इसमें हमें तीन स्मार्टफोन्स देखने को मिल सकते हैं, Vivo X60, Vivo x60 Pro और Vivo x60 pro Plus। और वीवो की खासियत तो आप जानते ही हो, कैमरा ही होता है। तो इस बार भी हम यही एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इसमें कैमरा क्वालिटी बहुत अच्छी होने वाली है।
तो Vivo X60 और x60 Pro के कुछ स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करें तो दोनों फोन्स में काफ़ी कुछ सिमिलर है। 6.56 inch full HD plus AMOLED display 120 hertz screen refresh rate के साथ हमें देखने को मिलेगी। उसके साथ इन दोनों फोन्स में Samsung Exynos 1080 processor, 12 GB RAM, 256 GB storage space और 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी होने वाला है। लेकिन दोनों के रियर कैमरास और बैटरी में थोड़े से डिफरेंसेस हैं। Vivo X60 में 48 प्लस 13 प्लस 13 मेगापिक्सल का रियर कैमरा सेटअप होगा, उसके साथ उसमें 4300 mAh की बैटरी रहेगी, जबकि Vivo x60 Pro में 46 plus 13 plus 13 plus 8 rear camera setup होगा और 4200 mAh की बैटरी होने वाली है। और साथ ही दोनों फ़ोन्स में हमें 33 वॉट फास्ट चार्जिंग टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी। दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि Vivo x60 Pro में हमें क्या अलग देखने को मिलेगा। तो इसके स्क्रीन्स वगैरह सब कुछ सेम ही रहेंगे, लेकिन इसमें क्वालकॉम का लेटेस्ट स्नैपड्रैगन 888 प्रोसेसर रहेगा और इसका रियर कैमरा सेटअप 48 plus 50 plus 32 plus 8 megapixel का होने के साथ साथ इसमें 4200 mAh की बैटरी रहेगी और 55 वॉट फास्ट चार्जिंग कैपेसिटी भी होने वाली है। तो गाइज़ अगर आप फेसबुक पे शॉर्ट वीडियोस बनाते हैं तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छी खुशखबरी है। फेसबुक ने अनाउंस किया है कि वो शॉर्ट वीडियोस के लिए भी मोनेटाइजेशन फीचर लाने वाले हैं। अभी तक अगर फेसबुक पे कोई वीडियो तीन मिनट या उससे ऊपर की होती थी, उसी पर मोनेटाइजेशन ऑन कर सकते थे और वो भी 45 सेकंड के बाद ही कोई ऐड प्ले होती थी। लेकिन इस नई अपडेट के बाद आप एक मिनट के वीडियोज़ में भी मोनेटाइजेशन ऑन कर सकते हैं और वीडियोज़ पे 30 सेकंड्स के बाद ही एड्स प्ले होना शुरू हो जाएंगी। और गाइज फेसबुक ने ये भी बताया है कि वो स्टिकर एड्स का यूज़ करेंगी, जिससे कि व्यूअर को वीडियो देखने में कोई इंटरप्शन भी नहीं होगी और साथ ही ऐड भी प्ले हो जाएगी। और दोस्तों आज की आखिरी अपडेट एप्पल की तरफ से है। एप्पल ने अपने ओरिजिनल होमपॉड को डिसकंटिन्यू कर दिया है, यानी कि उसका प्रोडक्शन रोक दिया है। और इस पे एप्पल का कहना है कि वो अब ज़्यादा होमपॉड मिनी पे काम करेगा, जो कि पिछले साल लॉन्च हुआ था, क्योंकि जो ओरिजिनल वर्जन था उसके सारे ही फीचर्स मिनी वर्जन में अकॉम्प्लिश हो जाते हैं। जैसे कि होमपॉड मिनी की साउंड क्वालिटी भी बहुत बेहतर है और साथ ही इसमें एप्पल असिस्टेंट शिरी को भी एक्सेस करने का फीचर मिल जाता है। तो इसीलिए एप्पल ने अपने ओरिजिनल वर्जन होमपॉड्स को डिसकंटिन्यू करने का डिसीजन लिया है। लेकिन उनका ये भी कहना है कि जो ओरिजिनल वर्जन के एग्जिस्टिंग होमपॉड्स हैं उनको अभी सेल किया जाएगा और उसके लिए जो टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड की जाती है वो भी उनको मिलती रहेगी। तो भाई साहब ये थी आज की टेक जोन की सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स। अगर आपको इसमें से कुछ भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आप इसी तरह की और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं। Thank you.